हेलो दोस्तों, मेरा नाम Karandeep सिंह है और आज हम इस वीडियो में देखेंगे visitor visa Canada के लिए। तो हमें visitor visa क्यों रिक्वायरमेंट रहती है किसी भी कंट्री में विज़िट करने के लिए? मान लीजिए अगर मैं किसी अपने देश को छोड़ के, जैसे मैं इंडिया में रहता हूँ, इंडिया से छोड़ के मैं किसी और कंट्री में जाना चाहता हूँ, canada जाना चाहता हूँ और वहाँ पे जाके वहाँ की नेचर को एंजॉय करना चाहता हूँ, सीनिक ब्यूटीज़ को एंजॉय करना चाहता हूँ, वहाँ पे प्लेसेस देखना चाहता हूँ, वहाँ पे जाके लोगों से मिलना चाहता हूँ जिनसे मेरे फ्रेंड्स हो सकते हैं, मेरे रिलेटिव्स हो सकते हैं, और या मैं कोई कॉन्फ्रेंस वगैरह के लिए जाना चाहता हूँ, छोटी बिजनेस मीटिंग है, शॉर्ट स्पैन के लिए बेसिकली मेरा जो सा विज़िट अगर होता है तो उसको वहाँ पे जाने के लिए अगर मेरे को गवर्नमेंट से अप्रूवल जो सा लेना पड़ता है, वो अप्रूवल को हम visitor visa बोलते हैं, राइट। इसमें एक दो चीज़ों का ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। बहुत से लोग ये सोचते हैं कि अगर मेरा visitor visa लग गया तो मैं canada जाके काम कर पाऊँगा। See, this is only visitor visa. आप वहाँ पे जाके लीगली किसी तरह का भी काम नहीं कर सकते, चाहे जैसे आप सैलरीड भी नहीं हो सकते वहाँ पे जाके, आप किसी तरह का बिजनेस भी नहीं कर सकते। सो, इस चीज़ का ये ध्यान रखिएगा। एक और क्वेरी बहुत ज़्यादा लोगों की आती है मेरे पास कि visitor visa का मैक्सिमम टेन्योर कितना है, कितने साल के लिए visa लगता है canada का। तो canada का मैक्सिमम टेन्योर जो सा है वो टेन इयर्स का ही नॉर्मली लगता है, बट will depend upon दो तीन चीज़ों के ऊपर। वन is कि आपकी पासपोर्ट की वैलिडिटी कितनी है। अगर मान लीजिए मेरी पासपोर्ट की वैलिडिटी फाइव इयर्स की ही पेंडिंग पड़ी हुई है, तो visitor visa मेरे को जो सा visitor sorry immigration officer देगा वो पाँच साल से ज़्यादा का नहीं देगा, मैक्सिमम फाइव इयर्स का होगा उस केस में। हाँ, सेकेंडली मेरा जो सा IMMIGRATION ऑफिसर जो सा मेरे फाइल को स्टडी कर रहा है, अगर उसको लगता है कि मेरा पाँच साल का पेंडिंग है बट मेरे को visa जो सा ग्रांट होना चाहिए वो वन ईयर का होना चाहिए या टू इयर्स का होना चाहिए, ही और she can decide according to their own rules and regulations. तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। canada जाने के लिए सब लोग जाना तो चाहते हैं बट डॉक्यूमेंटेशन से बहुत ज़्यादा डरते हैं कि किस वीडियो में हम लोग सारे डॉक्यूमेंट्स को डिटेल में डिस्कस करेंगे जो उनसे मेजॉरिटी केसेस में लगते हैं, ठीक है। तो शुरू करते हैं। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट जिसके बिना किसी का भी visitor visa अप्लाई, किसी तरह का भी visa अप्लाई नहीं हो सकता, ठीक है। तो सबसे पहला कौन सा डॉक्यूमेंट है वो है पासपोर्ट। अगर आपके पास कोई पासपोर्ट अवेलेबल नहीं है जो सा कि वैलिड है तो आप visitor visa अप्लाई नहीं कर सकते। तो visitor visa अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपके पास वैलिड पासपोर्ट होना चाहिए और प्रेफरेबली वो एक साल या एक साल से ज़्यादा की वैलिडिटी उसमें पेंडिंग होनी चाहिए। सेकंड जो सी उसके अंदर चीज़ का ध्यान रखा जाता है वो है आपकी फ़ोटोग्राफ। आपकी जैसे पासपोर्ट के टाइम पे फ़ोटोग्राफ होती है, इलेक्ट्रॉनिकली भी होती है, जो से आप जब पासपोर्ट बनाते हैं या आप फाइल के अंदर फिज़िकल फॉर्म पे लगाते हैं तो आपको एक दो चीज़ों का ध्यान रखना है। ये फ़ोटोग्राफ जो सी है आपकी बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए, आपका ये फेस को प्रॉपरली कवर होना चाहिए, उसके अंदर कवर इन ए सेंस कि पूरा का पूरा विजिबल होना चाहिए। आपके हेड हेड के ऊपर कोई हैट नहीं होना चाहिए, आपने कोई गॉगल्स नहीं वेयर करनी चाहिए, आपके फेस के ऊपर किसी तरह के भी इमोशंस नहीं होना चाहिए, तो आप बहुत ज़्यादा स्माइलिंग नहीं होना चाहिए फोटोग्राफ के अंदर। अच्छे लगते हैं सब लोग स्माइल करते हुए, but at the same time visa purpose के लिए ऐसी फ़ोटोग्राफ को थोड़ा सा अवॉइड कर लेना चाहिए। आपको विदाउट इमोशंस फोटोग्राफ देनी है। आपके ईयर्स जो से हैं उसके अंदर बहुत क्लियरली विजिबल होना चाहिए, ऐसा नहीं कि साइड पोज पे हो या कुछ इस तरह से हो। ऐसी फ़ोटोग्राफ्स में नॉर्मली या तो रिजेक्शन लग जाती है या फर्दर रिक्वायरमेंट रेज हो जाती है आपके visa के अंदर कि दे रिक्वायर ये फोटोग्राफ अगेन, राइट। तो ये चीज़ का ध्यान रखना है। हाँ, एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जैसे मैं यहाँ पे बैठा हूँ, पीछे मेरे बैकग्राउंड में बहुत सारी चीज़ें आपको दिखाई दे रही होंगी। ऐसी फोटोग्राफ के अंदर बैकग्राउंड जो सी आपकी बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए, वाइट कलर की होनी चाहिए, ऐसा नहीं कि ब्लैक कलर की आप बैकग्राउंड लगाएं, वाइट कलर की बैकग्राउंड होनी चाहिए, कोई पीछे सामान नहीं होना चाहिए। अगर आप प्रोफेशनल फोटोग्राफर के पास जाएंगे और उनको बोलेंगे कि पासपोर्ट के लिए चाहिए या visa अप्लाई करने के लिए, तो वो आपकी फ़ोटोग्राफ डिसेंट वे से खींचने में आपकी हेल्प कर देंगे। ओके, नेक्स्ट जो सा इसके अंदर डॉक्यूमेंट हम लोगों को चाहिए होता है uh, वो है प्रूफ ऑफ फंड्स, राइट। तो प्रूफ ऑफ फंड्स के लिए अगर हम बात करें तो हम दो तीन चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है उसके अंदर। पहली बात तो ये है कि I have to ensure और या show to the immigration officer कि मैं अभी फ़िलहाल एम्प्लॉयड हूँ या मेरा करंटली किसी तरह सा बिजनेस इंडिया में ऑलरेडी कर रहा हूँ। एंड उसके लिए मैं क्या कर सकता हूँ प्रूफ देने के लिए, मैं अपनी जिस सैलरी स्लिप्स या अपनी बैंक स्टेटमेंट जिसमें सैलरी क्रेडिट हो रही है या एक लेटर हेड के ऊपर कंपनी से लिखा के कि that this person is working with our company और they do not have any intention कि उसको चॉक आउट किया जाए या कंपनी बंद करने का कोई प्लान नहीं है। सिमिलरली अगर उसका बिज़नेस है तो बिज़नेस के अंदर भी उसको वो बिज़नेस का कोई प्रूफ दे सकता है, जैसे जीएसटी सर्टिफिकेट है, वैट सर्टिफिकेट हो सकता है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट का सर्टिफिकेट हो सकता है। हाँ, बट उसके अंदर किसी तरह की लिंकेज ज़रूर होनी चाहिए एप्लीकेंट के साथ, वो शो होनी चाहिए। आप जैसे बैंक स्टेटमेंट दे रहे हैं या कुछ दे रहे हैं, पासपोर्ट अप्लाई करते टाइम पे पैन कार्ड या Aadhaar card is not mandatory, but अगर आपको लगता है कि किसी तरह से लिंकेज हो रही है, जैसे फॉर एग्जांपल मैंने एक पासबुक लगाई है किसी बैंक की, उसके अंदर मेरा PAN card is shown in my bank statement, तो मैं अपना पैन कार्ड साथ में सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट लगा सकता हूँ जिससे कि उसको अच्छी तरह से जस्टिफाई किया जा सके that this Bank statement belongs to me only, right. Otherwise मेरे नाम के कई लोग हो सकते हैं, मैं किसी और की यूज़ करके अगर यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ तो which will again will be wrong. But हाँ, अगर मैं साथ में कोई लिंकेज प्रूफ लगा रहा हूँ कि ये देखिए पैन नंबर है, ये मैंने आईडी प्रूफ लगाया हुआ है, ये दोनों के दोनों मैं ही सेम पर्सन हूँ, मेरी ही स्टेटमेंट है, मेरी ही कंपनी है, तो ये ज़्यादा अच्छे कंफर्ट में आ जाता है आपका जो सा IMMIGRATION का ऑफिसर होगा, उसके लिए ये आपको प्रोसेस करने में हेल्पफुल रहेगा पॉलिसी आपकी visa को। अच्छा, उसके साथ साथ आपको फंड्स के बारे में बात कर रहे थे, आपका बैंक स्टेटमेंट तो आपने दे ही दिया है जिसके अंदर शो कर रहा होगा आपके सेविंग अकाउंट में या आपके करंट अकाउंट में कितना पैसा है। उसके साथ साथ आप कोई भी किसी तरह की इन्वेस्टमेंट की है, जैसे म्यूचुअल फंड्स है, जैसे आपने लाइफ इंश्योरेंस की पॉलिसी कोई ख़रीदी हुई है, आपने किसी तरह की गोल्ड के अंदर इन्वेस्टमेंट करी हुई है, या आपने कोई किसी तरह की प्रॉपर्टी खरीदी हुई है, तो उन सब के प्रूफ आप साथ में अटैच कर सकते हैं, जो उनसे कि अगेन आपकी फ़ाइल के अंदर हेल्पफुल रहेंगे। हाँ, नो डाउट ये सारे डॉक्यूमेंट्स को IMMIGRATION ऑफिसर को पढ़ना और सारा समझना थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है, तो I will recommend you आपकी आपका जो से चार्टर्ड अकाउंटेंट है, सी ए है जो से आपके, उनसे एक आप अपना नेटवर्थ सर्टिफिकेट बना दी बनवा लीजिएगा। वो आपका एक सर्टिफिकेट बना देंगे दैट आपके बैंक के अंदर टोटल इतना फंड्स है, आपके ये डिफरेंट डिफरेंट इन्वेस्टमेंट्स यहाँ यहाँ पे हैं, आपकी इतने की प्रॉपर्टी है, आपकी टोटल नेटवर्थ जो सी है वो इतना अमाउंट की अप्रॉक्सीमेटली बनती है। फंड्स के बाद अगर हम बात करें तो लीव का अप्रूवल, अगर जहाँ से आप लीव ले रहे हैं फॉर 15 डेज और 20 डेज, 30 डेज, जितना देर के लिए भी आप बाहर जाने का प्लान कर रहे हैं, उसका अप्रूवल साथ में अटैच करेंगे on letter head of the company, तो आपके लिए बहुत बढ़िया रहेगा। अगर मान लीजिए मेरा बिजनेस है तो मेरे को ये भी जस्टिफाई करना पड़ेगा, फिर लेटर हेड पे ये मेंशन करूंगा दैट uh, मेरी एब्सेंस पे who will take care of this my business, right. So ये दोनों चीज़ें है तो छोटी हैं बट इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ uh, मेरा मैरिज सर्टिफिकेट, अगर मैं मैरिड हूँ तो will help in terms, अगर मैंने ज्वाइंटली अप्लाई करना है तो मेरी मेरा और मेरी वाइफ के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। एट द सेम टाइम अगर बाई चांस मैं अकेला जा रहा हूँ तो it will show that my family, my wife will be back. मेरे अगर किड्स हैं तो वो यहीं पे इंडिया में वापस यहीं पे रह रहे हैं, तो मेरे चांसेस कि मैं इंडिया वापस आऊँगा will be on a higher side. तो ये भी एक कंफर्ट लेके आता है। ये ऑल थिंग्स जितनी भी हमने ऊपर डिस्कस करी है, ये सारी की सारी हमें एक कवर लेटर बनाना पड़ता है जिसको एसओपी भी बोलते हैं canada Visitor Visa के लिए। आ, उसके अंदर हमें ये सारी चीज़ों की समरी बीच में मेंशन करनी है कि हु इज आवर स्पॉन्सर, अगर होटल बुकिंग है उसके बारे में, मेरा टूर प्लान के बारे में, मेरा फंड्स के बारे में, मेरा reason for coming back to India जो सा है उसके बारे में डिस्क्लोज करें। ये सारी की सारी चीज़ें अगर हम एक बहुत ही प्यारे से फॉर्मेट में बना के अगर प्रेजेंट करेंगे तो हमारा visa आने के चांसेस और ज़्यादा हो जाते हैं। Wish you all the गुड लक कि आपका visitor visa जब आप अप्लाई करें तो आपको जल्दी ग्रांट हो जाए। एंड अगर किसी तरह की भी क्वेरी है आपको regarding visitor visa of Canada तो आप मेरे को इस वीडियो के नीचे जो सा कमेंट सेक्शन है उसमें मेरे को अपनी क्वेरी सेंड कर सकते हैं। I will definitely reply for on your queries. Thank you so much for seeing my video. Love you all. Bye.